पच्चतावा एक मेहनती और इमानदार नौजवान बहुत पैसे कमाना चाहता था क्योंकि वह गरीब था और बधाली में जी रहा था। उसका सपना था कि वह मेहनत करके खूब पैसे कमाए और एक दिन अपने पैसे से एक कार खरीदे। जब भी वह कोई कार देखता तो उसे अपनी कार खरीदने का मन करता। कुछ साल बाद उसकी अच्छी नौपरी लग गई। उसकी शादी भी हो गई और कुछी वर्षों में वही एक बेटे का पिता भी बन गया। सब कुछ ठीक चल रहा था मगर फिर भी उसे एक दुख सताता था कि उसके पास उसकी अपनी कार नहीं थी। उसके साथ था। बेटा भी पिता के आगे पीछे घूम कर कार को साफ होते देख रहा था। तार धोते धोते अचानक उस आदमी ने देखा कि उसका बेटा कार के बोनट पर किसी चीज से खुर्च खुर्च कर कुछ लिख रहा है। यह देखते ही उसे बहुत गुस्सा आया। वो अपने बेटे को पीटने लगा। उसने उसे इतनी जोड से पीटा कि बेटे के हाथ की एक उनगली ही तूप गई। दरसल वह आदमी अपनी कार को बहुत चाहता था और वह बेटे की इस शरारत को बरदाश्ट नहीं कर सका। बाद में जब उसका गुस्सा कुछ कम हुआ तो उसने सोंचा की जाकर देखूं की कार में कितनी खरोंच लगी है। तार के पास जाकर देखने पर उसके होश उल गए। उसे खुद पर बहुत गुस्सा आ रहा था। वह फूट फूट कर रोने लगा। तार पर उसके बेटे ने खुर्च कर लिखा था पपा, I love you। यह कहानी हमें यह सिखाती है कि किसी के बारे में कोई गलत राय रखने से पहले या गलत फैसला लेने से पहले हमें यह जरूर सोंचना चाहिए कि उस व्यक्ती ने वल काम किस नियत से किया है।